आज हम आपको भारत रतन से सम्मानित सर्दार वल्लव भाई पटेल जी के एक भाषन का संपादेत अंज सुनाने जा रहे हैं। बर्टवारा कबूल न करते तो देश के कई तुकड़े हो जाते। हमने हिंदुस्तान के तुकड़े किये जाना कबूल कर लिया। कई लोग कहते हैं कि हमने ऐसा क्यूं किया और यह गलती थी। मैं अभी तक नहीं मानता कि हमने कोई गलती की। साथ ही यह मानता हूँ कि अगर हमने हिंदुस्तान के टुकडे मंजूर नहीं किये होते तो आज जो हालत है, उससे भी बहुत बुरी हालत होने वाली थी. तब हिंदुस्तान के दो टुकडे नहीं, बल्कि अनेक टुकडे हो जाने वाले थे. मैं आपको इस बात की गहराई मे नहीं ले जाना चाहता हूँ, लेकिन यह बात मैं अनुभव के आधार पर बताना चाहता हूँ. मेरे सामने वह सारी तस्वीर है कि हम किस तरह एक साल सरकार चला पाए थे और अगर हमने यह चीज कबूल न की होती तो क्या होता? लेकिन वे सारी बाते मैं आपको बताऊंग न हट दे, विदेशी हुकूमत न हटा दे, तब तक रोजाना ऐसी हालत होती जाती थी. हमें साफ तोर से दिखाए दिया कि हिंदुस्तान का भविश्य नहीं रहेगा और परिस्थिती काबू से बाहर चली जाएगी. इसलिए हमने सोचा कि अभी दो टुकडे करने से काम ठ कानी थी कि हम शांती से अपना काम करेंगे. उसमें हमारी गलती हुई. मैं यह नहीं कहता कि तुकडे करने में हमारी गलती हुई. गलती इसमें हुई कि तुकडे करने के बाद हमने वह काम किया जो नहीं करना था. आजादी के बाद दुनिया में हमारी इजचक बड़ी थी और 15 अगस्त के बाद दुनिया में हमारी एक जगह बन गई थी, हम उससे बहुत नीचे गिर गए, दूसरे देशों के लोग यह शक करने लगे कि हम लोग हुकूमत करने के लायक भी है या नहीं, कई अंग्रेज लोग ऐसे भी थे जो समझते थे कि जब हिंदुस्तान का किना चोड़ कर जाएंगे तो मुंबई के बंदरगाह पर लोग आएंगे और कहेंगे कि तुम इस देश से मत जाओ, यहीं रहो। वे मानते थे कि हम अपना राज नहीं चला सकेंगे, अब वहां तक तो हम नहीं गिरे और हमने एक तरह से तो हिंदुस्तान को ठीक कर लिया। ज जो अत्याचार हुआ, उसे बयान करने में दिल फर जाता है। पंजाब तो हिंदुस्तान का सिर है। इस तरह जख्मी देश को उठाने के लिए हम सबने बहुत कोशिश की, बाकी हिंदुस्तान को हमने संगठित कर लिया, वह होश में आ गया और सावधान हो गया। जब त दिली में छोड़कर आया हूँ, मुझे भी बहुत दर्द हुआ है। उन दिनों गांधी जी दिली में अपने जीवन का अंतिम उपवास कर रहे थे, लेकिन यहां ना आता तो भी मुसीबत थी। जो बात दिल से बात निकलनी चाहिए, जल्दी से वह निकलती भी नहीं, उ उसमें इतना दर्द भरा है। करीब हजार साल के बाद हमारे पास यह मौका आया है कि 80% हिंदुस्तान हमने एक कर लिया है। मौके का सही इस्तिमाल करें तो हम दुनिया के दूसरे बड़े-बड़े मुलकों के साथ बैठ सकते हैं और सारे एशिया की नेतागिरी कर सकते है 15 अगस्त के बाद हमने बहुत काम किया। उस काम से हमारी गिरी हुई प्रतिष्ठा फिर से हमें मिलने लगी। बहुत से मुलक अब यह सोचने लगे हैं कि जैसा वे हमें समझते थे, हम लोग वैसे बुरे नहीं है। हिंदुस्तान की जड़े भूत मजबूत होती जा रही हैं और उनको वे हिला नहीं सकेंगे। चार महीने में दो प्रांतों के टुकड़े किये और कई प्रांतों में जन्मत लिया। असम में से एक टुकड़ा निकाल लेने का होसला भी कर लिया गया। बंगाल और पंजाब के टुकड़े किये। इन्ही चार महीनों में पाकिस् दूसरी तरफ से इस तरफ लाई गए। समय आया है कि इस काम में जो मुसीबत आई थी आपको उसके बारे में बताऊं। एक लंबा सा, 60-60 मील का लंबा पैदल चलता जुलूस एक तरफ से दूसरी तरफ के लिए चला, तो दूसरा उस तरफ से इस तरफ के लिए। दस, दस लाख आदमी एक साथ, जिनमें लाखों बच्चे और औरते थी, एक तरफ से दूसरी तरफ गए या आये। जो जिन्दा थे, वे गाड़ी, बैल, भेंस सभी कुछ लेकर चलते-चलते निकले। साथ में थोड़ी सी पुलिस या थोड़ी सी फौज ही होती थी, उपर से मुसलाधार बारिश, बच्चों और और औरतों तक के पास का कपड़ा नहीं, खाने का इंतजाम नहीं। दो-दो महीनों तक इस तरह से लोग चलते ही रहे, तभी हैजा फैला और सैकडों हजारों लोग मरने लगे। इसी हालत में अमरितसर शहर के बीच में से मुसल्मानों का जुलूस उधर जाने को हुआ। अमरितसर हिंदों सिखों से भरा हुआ था। सिखों ने इंकार किया कि इधर से ये मुसल्मान लोग नहीं जा सकते। वो साथ मील का लंबा जुलूस अब वहीं पड़ा था। इधर लोगों ने जिद पकर ली थी की जाने नहीं देंगे। उधर दूसरी तरफ को भी रोक लिया गया। लोग गुसे में भरे हुए। थे, अपने मकान जले हैं, बीवी बच्चे कतल हो गए हैं, खाने पीने की भी कोई चीज नहीं बची। आखे लाल हैं और तलवार लेकर निकल आए की नहीं जने देंगे। तब फौज से भी यह काम नहीं होता। फौज आखिर बंदूप च दिख वहां रुके पड़े हैं, उन अभागों के उपर पानी बरस रहा है, नीची भी सब पानी है, कपड़े भीगे हैं, नींद नहीं है, खाना नहीं है और हैजा शुरू हो गया है। इस तरह जलूज को रोपकर क्या फाइदा? मैंने अनुरोध किया कि मेरी बात मान लो अगर हमें लड़ना ही है तो दुनिया के लोग भी देखे कि यह लड़ने वाले बहादूर लोग हैं, आपकी तलवार कमजोरों पर चलेगी तो उससे क्या फाइदा होगा? पटियाला महराज ने भी मेरा साथ दिया, सिख नेता मान गए, अमरित सर में मेरे एक नोटिस पर पांच लाख आदमी जमा हो गए, मैंने कहा, आप सरकार की मदद करें, ताकि हमें पुलिस और फौज का इस्तिमाल न करना पड़े, आप वॉलन्टिया बनकर मुसल्मानों को इधर से निकल जाने दे और उधर जो हमारे हिंदू और सिख भाई पड़े हैं, उनको इधर ला मारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, जै हिंद जै भारत